नमस्कार। रिसेंटली एक भाई ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और कॉमन डाउट पूछा था। ये डाउट एस्पायरेंट फेज में लगभग सभी के माइंड में रहता है कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं यूपीएससी के लिए, Civil Services के लिए बना हूँ या नहीं। आज का वीडियो इसी डाउट के ऊपर और मेरे पास अब मैं सर्विस में तो नहीं रहा हूँ, लेकिन I have been a professional in this field, काफ़ी टाइम से मैं प्रोफेशनली इस फील्ड में गाइड कर रहा हूँ स्टूडेंट्स को। तो जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है आज तक का और जो मैंने ऑब्जर्व किया है और सीखा है, उसके बेसिस पे मैं आपका ये डाउट सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो बहुत ज़्यादा लंबी लिस्ट नहीं है पॉइंट्स की, सिर्फ चार पॉइंट्स हैं इस एस्पेक्ट को देखने के लिए जो कि सफिशिएंट रहने चाहिए एक ब्रॉड आइडिया देने के लिए कि आप इस फील्ड के लिए हैं कि नहीं। तो जो मेरा अपना मानना है, मुझे लगता है कि आप किसी भी जॉब के पॉजिटिव्स देखने की बजाय या किसी भी एस्पेक्ट इस कॉन्टेक्स्ट में आप इस जॉब के, इस सर्विस के पॉजिटिव्स देखने की बजाय आप रेड फ्लैग्स पे फोकस करो। Zero it down to maybe three और four absolutely important mandatory red flags. अगर इनमें से कुछ भी ब्लिप हो रहा है आपके रेडार पे तो आपको मे बी उसको रिकंसिडर करना चाहिए, मे बी अपने थोड़ा क्लैरिटी लेके आओ थिंकिंग प्रोसेस में। इट विल नॉट मीन कि आप सर्विस के लिए नहीं हैं, लेकिन it may motivate you to think again कि भाई क्लैरिटी कि क्यों एग्जैक्टली आपको चाहिए, आप क्यों इस लाइन में घुसने की सोच रहे हो, सो दैट फ्यूचर में आपको करियर में, सर्विस में सेटिस्फैक्शन रहे, शांति रहे, खुशी रहे और एक मिजरेबल लाइफ ना रहे आपकी, तो ना खुश ना रहो बेसिकली। तो uh, इसीलिए नेगेटिव्स पे फोकस करना, रेड फ्लैग्स पे फोकस करना इजी होता है, लिमिटेड होता है। पॉजिटिव्स तो हज़ार हो सकते हैं किसी भी चीज़ के, लेकिन सिर्फ एक पॉजिटिव, दो कुछ पॉजिटिव्स अगर हैं तो वो हम लाइफ लॉन्ग उसको करें। उसके बजाय अगर कुछ इंपॉर्टेंट रेड फ्लैग्स में से एक भी अगर आपको पकड़ में आ रहा है तो आ, शायद आप एक खराब डिसीजन लेने से बच सकें। तो पहला रेड फ्लैग जो आपको देखना चाहिए कि मोटिवेशन क्या है आपका सर्विस ज्वाइन करने के लिए। क्या आप पावर के लिए सर्विस में इंटरेस्टेड हैं? क्या आप जॉब सिक्योरिटी के लिए, बहुत लोग होते हैं प्लम पोस्टिंग्स के लिए, luxurious life so to say, money पैसे के लिए ज्वाइन करना चाह रहे हैं। देखिए ये सारी चीज़ें ठीक हैं लेकिन बहुत शैलो हैं। इनफैक्ट अगर इसमें भी आप देखोगे प्लम पोस्टिंग ज़रूरी नहीं है, मनी तो एब्सोल्युटली आप दिमाग से निकाल ही दीजिए कि आप पैसा कमाने के लिए आप Civil Services में या सरकारी नौकरी में आप जाएंगे। पैसे के लिए नहीं, पावर के लिए नहीं। This should be For service, like the single most important motivation that you should have is service. अगर आप सर्विस करना चाहते हैं, आप पब्लिक डोमेन में रहना चाहते हैं, लोगों के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं, लोगों के लिए काम करना चाहते हैं, ये एक लाइफ लॉन्ग मोटिवेशन रहेगा। पावर हो गया, job security, postings, money and all of these are very shallow things. थोड़े दिन आपको एक्साइट करेंगे ये, उसके बाद सर्विस में आप, ये सब चीज़ें आपके हाथ में नहीं होती हैं। इनफैक्ट मनी जैसी चीज़ें, पावर जैसी चीज़ें, डिपेंड करता है आप किस कुर्सी पे बैठे हो, कब बैठे हो, किस पोजीशन पे हो, तो ये सारी चीज़ें बहुत वेरिएबल हैं। एक जो लॉन्ग टर्म सस्टेनिंग चीज़ जो मुझे लगता है इसमें हो सकती है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो मोटिव ऑफ सर्विस। अगर आप सर्विस के एंगल से जा रहे हो तो आपको कहीं भी पोस्ट कर दो, किसी भी डिपार्टमेंट में डालो, किसी भी फील्ड में डालो, anything, any time, anywhere, you are willing to serve. So this career of civil services should not be looked at just from a job perspective. मतलब ये एक नाइन टू फाइव जॉब नहीं है, ये एक वे ऑफ लाइफ है, जिंदगी जीने का तरीका है। तो बहुत ज़रूरी है आप अपने मोटिवेशन को देखिए, प्राइमरी क्या मोटिवेशन है। मैंने बहुत इंटरव्यूज कंडक्ट किए, मॉक इंटरव्यूज, उसमें बहुत कॉमन जो जवाब होते हैं कि मेरे पेरेंट्स की इच्छा थी, मेरे ग्रैंड पेरेंट्स की इच्छा थी कि मैं सर्विस में जाऊं, civil services क्रैक करूं, या जॉब सिक्योरिटी में एक अच्छा जॉब लेना चाहता हूं। डेफिनेशन क्या है अच्छे जॉब की, वो नहीं सोचा हुआ होता। अ, किसी और का, पेरेंट्स का, ग्रैंड पेरेंट्स का मोटिवेशन था इसलिए आप ये कर रहे हो। It's fine. I mean, it could be one of the secondary reasons, but it cannot be a primary reason in my humble opinion, because ये आपको बहुत लॉन्ग टर्म तक इस सर्विस में खुशी सस्टेन करना मुश्किल हो सकती है। तो एक तो अपना ये देखो आपका मोटिवेशन क्या है। दूसरी बात जो है, ओपननेस टू न्यू आइडियाज। आप चैलेंजेस फेस करने वाले आपका माइंडसेट है कि नहीं, आप रिस्क टेकिंग आपका एटीट्यूड है कि नहीं, ये सारी चीज़ें लिंक्ड हैं। ओपननेस टू न्यू आइडियाज, कभी आप किसी डिपार्टमेंट में होगे, कभी आप किसी डिपार्टमेंट, अक्रॉस डिपार्टमेंट आपका nature of job, responsibilities, challenges आपके चेंज होंगे। आप रिस्क एवर्स नहीं हो सकते, ऐसा नहीं हो सकता कि आप डिसीजन मेकिंग, आप अल्टीमेटली आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी टाइमली डिसीजंस लेना। तो अगर आप बहुत ज़्यादा रिस्क एवर्स हो तो बस फाइलों पे ही वो अप एंड डाउन होती रहेंगी फाइल, एक्चुअली ग्राउंड पे कुछ इंप्लीमेंटेशन होगा नहीं। तो एक इनइफेक्टिव ऑफिसर के तौर पे ऐसा बंदा सामने आता है। तो ये नेचर ऐसा है कि सर्विस का नेचर ऐसा है कि आपको रिस्क टेकिंग, कैलकुलेटेड रिस्क, सोच समझ के रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेनी है, रिस्क टेकिंग आपका एटीट्यूड होना चाहिए, तो आप इसमें अच्छा करेंगे, बेहतर करेंगे। तो बहुत सारे टाइप के गवर्नमेंट जॉब्स होते हैं जिसमें कोई रिस्क टेकिंग की जरूरत नहीं होती। क्लरिकल नेचर के जो जॉब्स होते हैं, आपको सीधा हुक्म आएगा कि भाई ये करना है, इतने टाइम तक करना है, आपको बस कर देना है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। ये एक लीडरशिप पोजीशन का जॉब है, नौकरी है, जिसमें आपको सोचना, आप you will be responsible for yourself, for the people you are commanding, for the people of the country, district जो भी आप संभाल रहे हैं, तो आपको वो डिस्चार्ज करने के लिए टाइमली डिसीजंस लेने पड़ेंगे, उसमें रिस्क इन्वॉल्वमेंट ज़रूर होगा। और आप देखो प्रीलिम्स में भी ये चीज़ टेस्ट होती है, किस टाइप के क्वेश्चंस दिए जाते हैं जो आपके इस पर्सनालिटी एस्पेक्ट को, risk taking, openness to new ideas, बहुत रैंडम क्वेश्चंस इसीलिए आते हैं ना, साइंस एंड टेक में आ गया, एनवायरनमेंट में आ गया, हिस्ट्री में आ गए क्वेश्चंस, वो छोड़ने हैं कि करने हैं, जजमेंट है ना, आप कितना अच्छे से आपको जान, आप खुद को जानते हो। तो ये सारे एस्पेक्ट्स टेस्ट हो रहे हैं प्रीलिम्स में। एक हिंट है कि you have to be open to new ideas, you need to be willing to keep learning and unlearning. जो खराब चीजें हैं वो छोड़ो, जो नई चीजें आ रही हैं, टेक्नोलॉजी अभी पेस इतना बढ़ बढ़ जाएगा आने वाले टाइम, अभी ऑलरेडी बढ़ चुका है, आने वाले टाइम में और बढ़ेगा। आप कितनी जल्दी उस चेंज के साथ खुद को बदल सकते हैं। तो openness to new ideas, openness to challenges, risk taking ability, ये आप में होनी चाहिए अगर आप इसमें एक खुशी के साथ, सक्सेस के साथ आप इस नौकरी को करना चाहते हैं तो। तीसरी चीज है जो बहुत ज़रूरी है, टीम प्लेयर होना। आपको एक टीम में काम करने की इच्छा होनी चाहिए, आदत होनी चाहिए। अब अगर आप टीम में काम करोगे तो आपको भाई डाइवर्स ओपिनियंस भी सुनने पड़ेंगे, आपको ओपन माइंडेड होना पड़ेगा, आप सब पे ऐसा हुक्म नहीं चला सकते कि नहीं बस ये एक ही तरीके से होगा। अगर आपका ऐसा माइंडसेट है कि आप सिर्फ अपने तरीके से काम करने में खुश रहते हैं, आप बहुत ज़्यादा diverse opinions, opposing feedback, critical feedback आपको नहीं पसंद है, तो ये जॉब में थोड़ा प्रॉब्लम आपको होगी। टीम प्लेयर होना बहुत ज़रूरी है, सबके साथ एक सिस्टम के साथ आपको चलना है। तो स्पीड, जैसे एक इंडिविजुअल बंदा होगा वो जिस हिसाब से काम कर सकता है, जिस फ्लेक्सिबिलिटी और स्पीड से काम कर सकता है, वो आपको इसमें ना भी मिले। आप ये मान के चलिए कि ये थोड़ा स्लो रहेगा, ये थोड़ा ब्रॉड बेस्ड रहेगा। तो एक टीम में आपको काम करने का, you have to be a team player for this. Then अगर आप रिजल्ट्स बहुत क्विकली एक्सपेक्ट करते हो, वही टीम प्लेयर वाली बात है, ओवरऑल सबके साथ अगर चलोगे तो नेचुरली अलग अलग ओपिनियंस भी होंगे, डाइवर्सिफाइड आपका अप्रोच होगा, डिसीजन मेकिंग स्लो हो जाती है उसमें, इम्प्लीमेंट करने में अड़चने आ सकती है और उस इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंटेशन का जो रिजल्ट आएगा वो आने में आपको टाइम लग सकता है। तो अगर आपका माइंडसेट ऐसा है कि बहुत जल्दी रिजल्ट्स चाहिए तो ये सर्विस, ये जॉब आपके लिए नहीं होगा, आपको खुश नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर आप थोड़ा स्टेबल पेस से चलना चाह रहे हैं, आप ठीक है, रिजल्ट्स आपका फोकस होना चाहिए इम्प्लीमेंटेशन अच्छे से हो, सब लोग साथ मिलके काम करें, बाकी रिजल्ट्स जैसा होगा सब कुछ हमारे हाथ में नहीं होता है, तो जैसे आएगा उसके साथ चेंज भी होना पड़ सकता है, चैलेंजेस आएंगे उनको डील करना पड़ सकता है।
तो बहुत क्विक रिजल्ट सीकिंग अगर नेचर है तो ये सर्विस में आपको प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो ये ब्रॉड चार इंपॉर्टेंट रेड फ्लैग्स जो मेरे एक्सपीरियंस में आपको कंसिडर करने चाहिए इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए कि Civil Services आपके लिए है कि नहीं, आप Civil Services के लिए है कि नहीं। अ, ये एक, अ, इम्पॉर्टेंट, अ, चार एस्पेक्ट्स हैं। तो, अ, that will be all from my side in this video. I hope, uh, मैं कुछ हेल्प कर पाया आपकी। अगर इस टाइप के और कोई भी सवाल, अ, आपके मन में है, मेरा फ्री, अ, मेंटरशिप चैनल है, अ, उसका लिंक मैं दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Please join that and, uh, feel free to, uh, contact me for any, uh, doubts you may be having. Thank you so much. See you. Bye bye.